बीजेपी का केंद्रिय नेत्र तो भी नहीं बलकि सभी राज्यों की मुख्यमंत्री भी अलाग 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 राज्यों में जाकर चुनाप्रचार करते नजर आ रहे हैं अलग-अलग राज्यों की मुख्यमंतरी बीजेपी शासित प्रदेशों में किये गए काम का लेका जोका लोगों के समक्ष रख रहे हैं उत्राखन की मुख्यमंतरी पुशकर सिंग धामी उत्राखन के साथ साथ कई राज्यों में धुआधा उचना प्रचार करते नजर आये ऐसे ही आपने उत्तरप्रदेश की मुख्यमंतरी को भी देखा अगर आज की बात करते हैं तो C.A.M. धामी ने पहले न्यानिता लोकसबा शेतर में रोख्चो किया इसके बात C.A.M. धामी उत्तरप्रदेश के पीली भीत पहुंचे और यहाँ पनोंने C.A.A. का जिकर कर बंगाली समाज को साधा पीली भीत में C.A.M. धामी तीन अलग-अलग कारक्रमों में शामिल हुए उन्होंने कहा कि C.A.A. से बंगाली समाज की समस्याओं का समाधान हो जाएगा C.M. धामी का स्वागत बंगाली समाज की महिलाओं ने बड़े पारंप्रिक तरीके से किया जो गंगा समान नागरिक सहिता की निकली है जिस प्रकार से यहां से गंगा सार्दा यमना निकल कर पूरे देश को जल और जीवन देने का काम करती है उसी प्रकार से समान नागरिक सहिता की एक गंगोतरी यहां भी पूरे देश को कहीं न कहीं एक रास्ता दिखाने का काम बहुत से मैं हमारे परधान मंतरी मुदी जी के लिट फूमें करने वाली है जिसकी हमने या शुरुआत कर दिया कांग्रेस के लोग गड़बंदन के लोग वो कहते हैं कि कांग्रेस से ये 1370 कस्मीर से हटाने से उत्तर प्रदेश के लोगों को क्या लेड़ा देना है उत्राखन के लोगों को क्या लेड़ा देना है बंगाल के लोगों का क्या लेड़ा देना है ये बिहार के लोगों का क्य सब्सक्राइब करना चाहते हैं पीली भी संसद्य सीट पर पहले चरण में 19 अपरल को इसके लिए चनाव प्रचार पूरी तरीके से परवान चड़ा हुआ है वचे तो मैदान में 10 उमीदवार हैं लेकिन चनाव प्रचार के मैदान में बीजेपी सपा और बसपा उमीदवारी सक्रे नजर आ रहे हैं तीनों राजनितिक दलों की उमीदवार अपने संबोधनों म बहुत ज़्यादा दिल्चस्प बनता नजर आ रहा है कि पीली भीत अगर लोगसभा की बात करते हैं तो इस सीट पर साड़े तीन दशक से पूर्व केंद्रे मंत्री सांसत मेंका गांधी या फिर उनके बेटे सांसत वरुन गांधी का ही वर्चस्व अभी तक रहा है इस कार पर्ति जंता पार्टी के शीर्ष नेत्रत्री ने सांसत वरुन गांधी का टिकेट काटा और यूपी के लोग निर्माण विभाग मंत्री जितिन प्रसाद को यहां मौका दिया मैस समाजबादी पार्टी ने बरेली के नवाब गंज विधानसवा शेत्र से कई बार विधा पूर मंत्री भगवत सरन गंगवार और बहुद्यन समाज पार्टी ने बीसल पूर निवासी पूर मंत्री अनीस एहमद फूल बाबू को प्रत्याशी बनाया है इस तरीके से यहां का प्सियासी समीकरण क्या है वो आप समझ सकते हैं